The self education group के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। Uttar Pradesh police sub inspector परीक्षा में जीएस का सेक्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी बात को ध्यान में रखते हुए हमारी the self team ने और ख़ास तौर से सौरभ सर ने ये जो टॉप 25 क्वेश्चन जीएस के लिए डिज़ाइन किए हैं, इन्हीं क्वेश्चन के साथ हम आज कंटिन्यू करेंगे हमारी जो अगली सीरीज़ में। आप हमसे यूट्यूब पर हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, हमारे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगे तो लाइक करें, अगर अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। साथ में अगर डिसलाइक करते हैं तो अपने सुझाव ज़रूर दें ताकि हम अपने चैनल में सामग्री को बेहतर कर सकें। और आप हमसे Telegram चैनल पर भी जुड़ सकते हैं। हमारे यूपीएसआई का क्विज ग्रुप चल रहा है, हमारा यूपीएसआई का डिस्कशन ग्रुप चल रहा है। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं seven zero two three zero six eight double one zero पर। चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, क्लाइडस स्पॉट जो हाल ही में खबरों में रहा है, ये किस ग्रह में स्थित एक स्थान है? क्लाइडस स्पॉट जो अभी रिसेंटली बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा है, ये किस ग्रह का एक स्थान है? बुध, मंगल, पृथ्वी या बृहस्पति? बताइए ये कौन से ग्रह का एक स्थान है क्लाइडस स्पॉट? इसका सही उत्तर है डी। ऑप्शन क्या है इसका सही उत्तर? डी, बृहस्पति। ये कहाँ पर है? बृहस्पति ग्रह में स्थित एक जो है स्थान है, उसका नाम क्या है? क्लाइडस स्पॉट। यह अभी हाल ही में किससे ढूंढा गया है? जूनो स्पेसक्राफ्ट से। किस स्पेसक्राफ्ट से? जूनो। जूनो स्पेसक्राफ्ट से इसको ढूंढा गया है। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में ECMO चर्चा में था, इसका क्या अर्थ है? कोरोना को ध्यान में रखते हुए ये क्वेश्चन बनाया गया है। हाल ही में ECMO चर्चा में था, इसका क्या अर्थ है? Option A echocardiogram output, option B extra corporeal membrane oxygen, option C electrophysiology output, option D endocrine झिल्ली ऑक्सीजन। ये जो ECMO होता है इसका सही अर्थ है एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल मेम्ब्रेन ऑक्सीजन। देखो दोस्तों, इसका उद्देश्य क्या होता है कि जब भी ऑक्सीजन सपोर्ट सिस्टम पेशेंट का फेल हो जाता है, उसमें समस्या हो जाती है, तब मरीज को ECMO पर रखा जाता है, जो कि एक कृत्रिम हृदय और फेफड़ों की भांति कार्य करता है, जो कि शरीर के निश्चित रूप से बाहर ही होते हैं। तो ये ECMO एक टेक्नोलॉजी है कि जो कि ऑक्सीजन फेलियर होने पर पेशेंट को दी जाती है। जब ऑक्सीजन सपोर्ट सिस्टम फेल हो जाता है तब ECMO का प्रयोग किया जाता है। तो हमारा यहाँ पर सही उत्तर है ऑप्शन बी एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल झिल्ली ऑक्सीजन। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, कौन सा भारतीय राज्य 2020-21 के दौरान एफडीआई इक्विटी प्रवाह का शीर्षकर्ता है? एफडीआई से तो आप सभी लोग परिचित ही हैं।
और ये रिपोर्ट भी बजट में आती है और साथ में पत्रिकाओं में भी आपको पढ़ने को मिलती है। तो रिसेंटली 2020-21 के दौरान एफडीआई इक्विटी प्रवाह का शीर्ष प्राप्तकर्ता कौन सा राज्य है? सबसे ज़्यादा एफडीआई किस राज्य को प्राप्त हुआ है? कर्नाटक को, गुजरात को, महाराष्ट्र को या तमिलनाडु को? इसका सही उत्तर है बी, गुजरात। जो टोटल एफडीआई देश में आया है उसमें से 37% है, वो तो सिर्फ गुजरात को भी प्राप्त हुआ है। हमारा अगला प्रश्न संख्या चार है, भारत ने हाल ही में किस देश के साथ कृषि क्षेत्र में तीन वर्षीय कृषि कार्य योजना पर हस्ताक्षर किया है? दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको ध्यान रखिएगा। भारत ने हाल ही में किस देश के साथ कृषि क्षेत्र में तीन वर्षीय कृषि कार्य योजना पर हस्ताक्षर किया है अभी? Option A Israel, option B Japan, option C Bangladesh, option D Nigeria. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए इजराइल। इजराइल के साथ भारत ने अभी ये समझौता किया है। हमारा अगला प्रश्न है, वित्तीय वर्ष 2020-21 के दौरान भारत में सर्वाधिक निवेश करने वाला देश कौन सा है? 2021 में सबसे ज़्यादा निवेश भारत में किस देश ने किया है? ऑप्शन ए है यूएई, ऑप्शन बी है सिंगापुर, ऑप्शन सी है यूएसए और ऑप्शन डी है चीन। सबसे ज़्यादा निवेश भारत में 2021 में किसने किया है? सिंगापुर ने, ऑप्शन बी। जिला केंद्रीय सहकारी बैंकों और राज्य सहकारी बैंकों के विलय की मंजूरी कौन दे सकता है? जो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं और स्टेट कोऑपरेटिव बैंक होते हैं, उनका जो मर्जर होता है तो उस मर्जर की मंजूरी कौन देगा? ऑप्शन ए राज्य सरकार, ऑप्शन बी वित्त मंत्रालय, ऑप्शन सी आरबीआई और ऑप्शन डी नाबार्ड। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए राज्य सरकार। इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन ए राज्य सरकार। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात, जानवरों से मनुष्यों में बीमारियों के प्रसार को रोकने के लिए डब्ल्यू एच ओ और भागीदारों द्वारा गठित पैनल का क्या नाम है? जानवरों से मनुष्यों में बीमारी ना हो, इस चीज़ को रोकने के लिए डब्ल्यू एच ओ ने एक पैनल बनाया है और उस पैनल का क्या नाम दिया है? One health panel, world health panel, zoonotic disease panel, we the world panel. क्या नाम दिया है इसका? अगर आपने अभी रिसेंटली न्यूज़पेपर में ध्यान दिया है तो आपको इसका उत्तर पता होगा, option A one health panel. इसका सही उत्तर क्या है? Option A one health panel. हमारा आठवां प्रश्न है, वन स्टॉप सेंटर ओ किस केंद्रीय मंत्रालय की एक प्रमुख योजना है? स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, गृह मंत्रालय या फिर आयुष मंत्रालय। वन स्टॉप सेंटर है यह, इसको सखी के नाम से भी जाना जाता है। ये वन स्टॉप सेंटर है जहां पर महिलाओं की हिंसा से संबंधित सारी सुविधाएं उनको प्रदान की जाती हैं। अगर कोई हिंसा पीड़ित महिला है, भले ही वो कार्यालय पर या घर पर या रास्ते में किसी भी जगह अगर उस महिला के साथ हिंसा हुई है तो यह वन स्टॉप सेंटर पर आकर एक आश्रय प्राप्त कर सकती है, कुछ सुविधाएं प्राप्त कर सकती है, शेल्टर प्राप्त कर सकती है, तीन दिन तक वहां रह भी सकती है। एक ही जगह पर इसको चिकित्सा, स्वास्थ्य और कानूनी तथा सुरक्षा सुविधाएं एक ही छत के नीचे और साथ में एनजीओ की सेवाएं भी इसको प्रदान की जाती हैं। तो ये किस विभाग की योजना हो गई फिर? यह है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की योजना, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, ऑप्शन बी। कौन सा संगठन सूचीबद्ध कंपनियों के फोरेंसिक ऑडिट करने के लिए लेखा परीक्षकों की नियुक्ति करने के लिए तैयार है? कौन सा संगठन है जो लिस्टेड कंपनियों की फोरेंसिक ऑडिट करने के लिए ऑडिटर्स की नियुक्ति करने के लिए तैयार हुआ है? भारतीय रिजर्व बैंक, सेबी, कैग या फिर एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट, जिसे hindi में प्रवर्तन निदेशालय भी कहते हैं। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, सेबी। सेबी ये कार्य करने के लिए अभी राजी हुआ है, जो कि ऑडिटर अपॉइंट करेगा फोरेंसिक ऑडिट के लिए कंपनी की। कौन सी कंपनी? जो लिस्टेड कंपनीज है। हमारा अगला प्रश्न है, सांग इन हंग जो माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाली दुनिया की सबसे तेज महिला बनी, ये किस देश से संबंधित है? सांग इन हंग जिसने कि अभी एवरेस्ट को फतेह किया है और सबसे जल्दी फतेह किया है, ये किस देश से संबंधित है, किस देश की महिला है? ऑप्शन ए चीन, option B Hong Kong, option C Vietnam, option D Japan. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी हांगकांग। ये कहाँ की हैं? हांगकांग की हैं। विश्व स्वास्थ्य सभा के अनुसार विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस कब मनाया जाता है? World neglected tropical disease day किस तारीख को मनाया जाता है? ये विश्व स्वास्थ्य सभा है, ये मनाती है क्या? विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस ये कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 30 जनवरी, ऑप्शन बी 28 फरवरी, ऑप्शन सी 31 मार्च और ऑप्शन डी 30 अप्रैल। इस प्रश्न का सही उत्तर है ए 30 जनवरी। 30 जनवरी को ये मनाया जाता है। 30 जनवरी को शहीद दिवस भी होता है। अगला प्रश्न 12, लिटिल ब्लड टेल, जिसे मानसून का अग्रदूत माना जाता है, किस प्रकार की प्रजाति से संबंधित है? लिटिल ब्लड टेल है जिसको कि मानसून का अग्रदूत माना जाता है, यह एक जीव है, ये किस प्रकार की प्रजाति से संबंधित है? हमिंग बर्ड, ड्रैगन फ्लाई, मेढक या कछुआ? ये लिटिल ब्लड टेल है, ये क्या है? हमिंग बर्ड है या ड्रैगन फ्लाई है या मेढक है या कछुआ है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी ड्रैगन फ्लाई। यह एक ड्रैगन फ्लाई की प्रजाति है जिसे कि मानसून का अग्रदूत माना जाता है। हमारा अगला प्रश्न है तेरहवां, व्हाइट मॉन्यूमेंट हाल ही में चर्चा में रहा था, यह किस देश में स्थित 4000 साल पुराना युद्ध स्मारक है? अभी हाल ही में यह बहुत चर्चा में रहा था व्हाइट मॉन्यूमेंट, जो कि 4000 साल पुराना युद्ध स्मारक है, यह किस देश में स्थित है? A Japan, B China, C Syria, D Israel. इस प्रश्न का सही उत्तर है डी इजराइल। यह इजराइल का है व्हाइट मॉन्यूमेंट। प्रश्न संख्या चौदह, पीएम केयर्स योजना किससे संबंधित है? पीएम केयर्स योजना भी हाल ही में आपने न्यूज़पेपर से देखा होगा, न्यूज़पेपर में, ये किससे संबंधित है? ए कोरोना के कारण अनाथ हुए बच्चों के लिए, बी नए ऑक्सीजन संयंत्र लगाने के लिए, सी स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता का सुधार करने के लिए, डी वृद्धजनों की निःशुल्क स्वास्थ्य देखभाल के लिए। पीएम केयर्स योजना का संबंध किससे है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए कोरोना के कारण जो अनाथ हुए बच्चे हैं उनकी देखभाल के लिए। कोरोना के कारण जो बच्चे अनाथ हो गए हैं उनको पीएम केयर योजना के अंतर्गत समाज कल्याण विभाग की जो पालनहार योजना है और जो विभिन्न प्रकार की छात्रवृत्ति और संस्थागत केयर की जो स्कीम्स हैं उसके अंदर उन बच्चों को लाभ प्रदान किया जाएगा। हमारा अगला प्रश्न है, अक्सर चर्चा में रहने वाला प्रोजेक्ट 75 आई निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ये प्रोजेक्ट 75 आई है जो वो किससे संबंधित है? मिसाइल प्रौद्योगिकी, ऑप्शन बी पनडुब्बी निर्माण, ऑप्शन सी मानव रहित विमान या ऑप्शन डी सुदूर संवेदी उपग्रह जिसे रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट भी कहते हैं। प्रोजेक्ट 75 क्या है ये? ये पनडुब्बी निर्माण से संबंधित है। किससे संबंधित है ये? पनडुब्बी निर्माण, ऑप्शन बी सही है इसका। हमारा अगला प्रश्न है, विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड फूड डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? एक जून, पाँच जून, चार जून या सात जून? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक जून। एक जून को क्या मनाया जाता है? विश्व खाद्य दिवस। अठारहवां प्रश्न है, आर्टेमिस एकॉर्ड। आर्टेमिस एकॉर्ड है ये किससे संबंधित परियोजना है? ये आपने न्यूज़पेपर में पढ़ी होगी, मैगजीन्स में भी आया था। आर्टेमिस एकॉर्ड ये किससे संबंधित है? मनुष्यों को चंद्रमा और मंगल पर भेजने से संबंधित है, या ऑप्शन बी इजराइल और फिलिस्तीन के बीच एक सीमा समझौता है, या ऑप्शन सी विकासशील देशों को टीका प्रौद्योगिकी का स्थानांतरित किया जाना है, या उपरोक्त में से कोई नहीं।
आर्टेमिस एकॉर्ड है, ये बेसिकली मनुष्यों को चंद्रमा और मंगल पर भेजने की एक योजना से संबंधित है। अठारहवें का सही उत्तर है ऑप्शन ए, मनुष्यों को चंद्रमा और मंगल पर भेजना। हमारा उन्नीसवां प्रश्न है, हाल ही में रिपोर्ट किया गया H one zero N three ये किसका एक स्ट्रेन है? H one zero N three, H ten N three ये किसका स्ट्रेन है? A bird flu, B corona virus, C anthrax या डी स्वाइन फ्लू, किससे संबंधित है ये? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बर्ड फ्लू। ये जो है हाल ही में जो डिटेक्ट किया गया है क्या है? बर्ड फ्लू का एक स्ट्रेन है, ऑप्शन ए। बीसवां प्रश्न है, हाल ही में किस बैंक ने आर्थिक शोध रिपोर्ट इकोरैप प्रकाशित की है? हाल ही में किस बैंक ने ये जो इकोनॉमिक रिसर्च पेपर होता है इकोरैप, इसका प्रकाशन किया है? A Bharatiya state bank, B Punjab national bank, C Axis bank, D H D F C bank. इस प्रश्न का सही उत्तर है option A state bank of India, Bharatiya state bank. अगला प्रश्न है, ये न्यूज़पेपर में बहुत चर्चा में रहा था, अभियान राबता मुहिम ये किस राज्य में लागू किया जा रहा है? अभियान राबता मुहिम ये किस राज्य में लागू किया जा रहा है? Option A Rajasthan, option B Punjab, option C Haryana और ऑप्शन डी उत्तराखंड। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी पंजाब, ये पंजाब में लागू किया जा रहा है अभियान राबता मुहिम। अगला प्रश्न जो बहुत ही ज़्यादा चर्चा में रहा था, रेड टूरिज्म, रेड टूरिज्म यह किस देश से संबंधित है? Option A Indonesia, option B Bharat, option C चीन और ऑप्शन डी श्रीलंका। इस बाईसवें प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी चीन रेड टूरिज्म से संबंधित रहा है। अगला प्रश्न है तेईसवां, ओलेग नोविट्स्की और प्योत्र डब्रो जिन्होंने हाल ही में सात घंटे का स्पेस वॉक किया है। अभी तक स्पेस में इतना लंबा वॉक नहीं किया गया था, तो सात घंटे का स्पेस वॉक अभी रिसेंटली किया गया है, वो ओलेग नोविट्स्की और प्योत्र डब्रोव ने किया है। वो किस देश के हैं? अमेरिका, रूस, इजराइल, फ्रांस। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी रूस, ये रसिया के हैं दोनों लोग। हमारा अगला प्रश्न है चौबीसवां, मदद मैप एक रियल टाइम ऑनलाइन मैपिंग है, एक रियल टाइम ऑनलाइन मानचित्र है जिसे किस उद्देश्य के लिए विकसित किया गया है? ऑप्शन ए कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए खाली बिस्तरों की मैपिंग के लिए कि कहाँ कहाँ बिस्तर मौजूद हैं, किस किस अस्पताल में, ये उससे संबंधित है, या फिर टीकाकरण केंद्रों का नक्शा कि कहाँ कहाँ टीके लग रहे हैं उससे संबंधित है, या फिर शिक्षा संस्थानों का नक्शा कि कहाँ कहाँ पर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं उसकी मैपिंग, या फिर कोविड हॉटस्पॉट कहाँ कहाँ पर हैं कि किस जगह को किस जगह पर कोविड का प्रसार काफ़ी ज़्यादा है। तो ये मदद मैप है, ये बेसिकली कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए खाली बिस्तरों का नक्शा से संबंधित है। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। पच्चीसवां प्रश्न है, आइजैक हर्जोग किस देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति चुने गए हैं? आइजैक हर्जोग अभी रिसेंटली किस देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति चुने गए हैं? Option A Iran, option B Saudi Arab, option C Austria, option D Israel. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी इजराइल। ये हमारे टॉप 25 क्वेश्चंस थे जो कि हमारी सेल्फ टीम ने आपके लिए तैयार किए हैं। निश्चित रूप से ये आपके लिए ज़रूर उपयोगी साबित होंगे। आप हमसे जुड़िए, व्हाट्सएप पर जुड़ सकते हैं, आप हमसे Telegram पर जुड़ सकते हैं, आप हमसे यूट्यूब पर जुड़ सकते हैं। हमारे चैनल को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिए। और धन्यवाद। अगले 25 क्वेश्चंस की सीरीज़ लेकर हम जल्दी ही मिलेंगे।